जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 4.1 का क्वेश्चन वन का पार्ट वन। इसमें हमें बताना है कि जो दी गई वैल्यूज़ हैं वो समीकरण, द्विघात समीकरण है या नहीं है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। वैल्यूज़ हैं x plus one का होल स्क्वायर बराबर two bracket x minus three bracket one. तो ठीक है, पहले हम एल एच एस को सॉल्व करेंगे और फिर आर एच एस को। तो एल एच एस क्या है, x plus one का होल स्क्वायर। तो इससे देखिए ये फार्मूला बन रहा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। फार्मूला हमारा होता है a square plus two a b plus b square. तो देखो ए है एक्स, तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, two a b because plus है तो प्लस टू ए बी, तो प्लस टू ए बी, तो ये हो जाएगा two x plus b square. तो बी क्या है वन, वन का वर्ग होता है वन। ठीक है, तो हमारी value I x square plus two x plus one. अब आर एच एस को सॉल्व करेंगे। ठीक है, आर एच एस है हमारा two bracket x minus three bracket one, दो से एक्स को गुणा करेंगे, दो एक कम दो एक्स प्लस माइनस माइनस और दो तिया छः, तो आर एच एस आ गया हमारा टू एक्स माइनस छः। अब दोनों को हम बराबर रख लेंगे, यानी कि L S L H S के सॉल्यूशन को एल एच एस पे और आर एच एस के सॉल्यूशन को आर एच एस पे। ठीक है, अब देखिए x square plus two x plus one, two x का पक्षांतरण minus two x, minus six का पक्षांतरण plus x plus six, okay बराबर ज़ीरो। अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर टू एक्स से टू एक्स कट गया because ये प्लस का है ये माइनस का है, ओके। छः और एक हो गए सात, इसको मैं यहाँ से ऐसे कट कर देती हूँ, टू एक्स से टू एक्स हमारा कट हो गया। ठीक है, छः और एक सात। ठीक है, अब देखो ए बराबर है वन, एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है that means one, B बराबर ज़ीरो क्योंकि यहाँ पे एक्स की कोई टर्म नहीं दी गई तो उसे हम लिख देंगे ज़ीरो, और सी बराबर है सेवन, तो दी गई वैल्यूज़ हमारी द्विघात समीकरण है because x की घात है दो, इसका मतलब ये द्विघात समीकरण है। ठीक है, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।